रामाचारी, स्टेंड अप सौरी सर, मैं ठीक से पढ़ने ही पाया था, इसलिए कॉपी की क्लास में जब मैं सभी बच्चों को पढ़ा रहा था, उस वक्त तुने अगर ध्यान दिया होता, तो ऐसे गलत हरकत नहीं करता सर, आप आगे के बैंच पर बैठे हुए बच्चों पर ही ज्यादा ध्यान देते हैं, और लास्ट बैंच पर बैठे हुए बच्चों को आप देखते भी नहीं है तुम मुझसे जबान लड़ा रहा है चल पैंट उतार, सॉरी से मुझसे गलती होगी, सब के सामने ऐसे मेरी हिज़त मत उतार ही है, टू वाट इस से, उतार पैंट, सब आपलांग काम करो, आउट, आई सेट गेट आउट अरे, इतने जल्दी आ गए, रामचारी, इस साल भी तू फेल हो जाएगा, मैं सब जानती हूँ, तू कभी ध्यान लगा कर नहीं पड़ता, देख, और अपने भाई से कुछ सीख, मुझे इस सरह से परेशान करके तुझे क्या मिलता है, मुझे कोई समझाए तो उसे उटा जवाब देता है, तेरे पापा की गलती है, जो तुझे स्कूल भेजा, मेरी किस्मत ही खराब है, बता नहीं तो कब सुद्रेगा, फिल्मोन ने तुझे बिकाड कर रख दिया, मैं एक गुंडे का बेटा हूँ, यह सच है, एक्जाम में कॉपी करता हूँ, यह भी सच है, लेकिन सर मैं आपको साफ साफ कह दूँ, कि धोखा देने वाला गिरा हुआ इंसान नहीं हूँ मैं, शड़ा प्यू, तुझे सजा मिलकर रहेगी, अपनी पैंट उतार, टेट आउट, देर स्टुडेंट्स, सुरेश पूरे क्लास में टॉप आया है, इसे मैट्स में 90 मार्स मिले हैं, और इसलिए सुरेश के लिए आप लोग सब तालिया बजाएंगे, तु इतना हुदास क्यों है रहे, मुझे 20 मार्क्स मिले हैं, और तुझे, मैट्स में इसे 20 मिले, इसे 40, और मुझे 35 मिला है, तो हम क्लास में फर्स्ट आये हैं, यह क्या कह रहे हो, सुरेश को 90 मार्क्स मिले हैं, हम तीनों के मार्क्स जोटे तो 95 होते हैं, तुम तीनों लोग मिलकर 95 लाये हो, और सुरेश ने अकेले ही 90 स्कोर किये हैं, राजनीती में 20 40 और 35 सिट्स लाकर एक जुट होकर मेजारिटी में आकर जब गवर्मेंट बना सकते हैं तो फिर हम तीनों मिलकर फरस्ट क्यों नहीं आ सकते हैं नेताओं के लिए एक रूल और हमारे लिए अलग रूल ए हम ही फरस्ट आये हैं बजाओ रहे ताले हमारे ही रोगी में हमारे ही रोगी हमारे ही रोकी है आज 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 ऑफ शुनना यार इस अध्र यह और यह और आ उनर कॉश्ट गुंडे सीनू के साथ लफड़ा हो गया यार वो फिल्म का इंटरवेल के बाद का डपा लेकर भाग गया है यह बात अगर फैंस को पता लगे तो सोसे क्या होगा है तू उसके लिए इतना घबरा क्यों रहा है तू बस फिल्म स्टार्ट कर रामाचारी उसे एंड करेगा यह बजाओ रहे तूनो रामाचारी तुम कहा हो तूनो आगा आगाओद अृट एंगाओव एंग उसेर वावग इंगाओएंगराी टिल्लव गार्णा बख्मवाद़ यह एवाओभ दो किसा फिए आपड़ाय को आपड़ाय को आपड़ाय को आपड़ाय को आपड़ाय उस्टे दूज्य माराक श्चारी टोडू ईए पर एक नो कर दो हो कर दो कर दो है कर दो बताएगा कौन है तू फैन हो क्या कहा फैन है तो थेटर में जा नाच गा फोटो पे हार चढ़ा दूद से नहला यहां आकर पोस्त को दे रहा है असलिए फैन सिर्फ नाच गाना फोटो पे हार और दूद नहीं चढ़ाते अपने हीरो की तरह दुश्मन को खतम करते हैं तू होल्स तो एक मामूली फैन है तो हीरो के माफिक डालोग बाज़ी क्यों कर रहा है हर हीरो हीरो बनने से पहले वो भी किसी पारा मेरे बाप तू जा अगर मेरे बाप को पता चला कि मैंने तुझसे अभी दोस्ती रखे तो मेरा जीना हराम हो जाएगा तू जा बाई कल मिलते हैं उस लोफर से दोस्ती ना रखने के लिए मैंने कितनी बार समझाएं तेरा फ्रेंड सरकल ही बता रहा है कि तू किस रहा पर जा रहा है रामचारी पापा चलेगे उच्जा पापा के स्कुटर का साउंड इसके लिए अलाम है उनके जाने के बाद ही तूट पापा जब सो जाते हैं फिर तु घर आता है कई सालों से पढ़ाई नहीं कर रहा है कैसे कैसे लोगों से तुम्हें मैंने लड़ते हुए इसकी तरह नहीं रह सकता हूं और कभी एकस्पेक्ट भी मत करना यह फिरस्ट पेंच वाला है यह चलता हूं मां जा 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 पच्चों खुच रहे हैं और अपने सा डोनेशन लेकर मैनेंजमेंट ने इस कॉलेज को आवराओं का अड़ा बना दिया है एसों को सबक सिखाने के लिए वो बिल्कुल सही है क्या आज वो हीरो कॉलेज में आया है हमें कॉलेज छोड़के जाना पड़ेगा उसे देखते ही वह आखों में बस जाता है जू लड़के उससे शादी करेगी वह बहुत ही लखी होगी नमस्ते भाई अब एक कैसा है चोटे और तेरे प्रिंसिपल श्रीनिवास मूर्थी की क्या हाल जाल है पहले जैसे थे वैसे ही है आपका नाम लेकर होते है 1972 सही मुझे रामाचारी नाम से अलरजी है प्राब्लम है उनके टाइम में वो रामाचारी और मेरे टाइम में ये रामाचारी यार किसी भी तरह आई है डोनेशन की बात तो बट निकली होगे जाल निकली आएंजे कि भासे मूबाइल के बात तो सारे लड़के त़े में बिगड़ गाए नामाचाई की तरह और पानी तरह पानी में मोंबाइल गुरें के मूबाइल में पानी गरें बिगड़ता मॉबाइल है बाइ कि पूरी संस्कारी लड़की भाई इसके चेहरे की रौनक तो देख ऐसे लड़कियों के सामने सिग्रेट पीना है सॉरी तुम दुखी मत हो ना पैंध फैल हुआ था तभे तुम मेरे साथ थी पी यूजी में तीन साल था तभे तुम मेरे साथ थी लेकिन ऐसी लड़कियों के सामने तुम मताना कॉलेज कॉलेज कहलेने के लाइक नहीं एक जमाने में हर लड़की के लिए अच्छा लड़का ढूंडा जाता था लेकिन आजकल हमारे लड़के को एक अच्छी लड़की मिल गई तो उसके किसमत समझ लो आजकल की लड़कियों से तो हमें उपर वाला ही बचाओ प्लीज मेरी हेल्प करो वो मेरे पीछे पड़ा है दम लगाने के लिए दम है उन्हें फेस करने का दम नहीं है आज मेरा कॉलेज में फर्स्टे है इसलिए रैगिंग कर रहे हैं जबरदस्ती सिग्रेट पिलाई मुझे यहां तक तो ठीक है पर अब बहुत पार कर रहे हैं कि मैं उसे सबके सामने किस करो कि विकर मत करो बहुत दम है तुम है जब इजब बात आती है तो लड़कियां भी शेर नहीं बन जाती है रामाचारी जिस में तेरा लेना देना नहीं है उसमें इन्वाल मत हो यह पूरा कॉलेज अप उनका है तेरे लिए अच्छा होगा कि सुना में तूफान और आंधी कभी कबार आती है वो भी बिना बता है लेकिन जब भी आती है तो इतनी जोर से आती है कि सब कुछ तबाह करके जाती है यहां मेरा कितना जोर है तू नहीं जानता मेरे आने से पहले यहां दूसरों का जोर चलता है पर मेरे आते ही मेरा जोर कर दो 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 हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है नब करिदू उरी कि भी कि एंट उरन कर भी कृगगाता ऑऔ... क्ताB已 पिताप संद मुड़ पिर हिलाreaming युज खिरष्यक वप ट गए किसे झालतिश। उरी कि अएक बगी है युए रिप शह रह रहा मैं अजिया क मैं अभोस और का इसा का नधने के positively सहीतंगाय के अलका मृट्स जίας कि अल्ग कि यूר को पूर कि आप है कि ऐसे इस पूर समय कुो मैं पॉलिस चैसे चाल इसे यह लोग बेचारा बहुत अच्छा लड़का है सिर्फ तेरी प्रॉब्लेम की वज़े से आज उसे पुलिस का दंडा खाना होगा हाँ उस लोफर के साथ ऐसा ही होना चाहिए जैसी करनी वैसी भरनी सर मुझे जाने दीजिये ना है स्टूडिंट होकर पता नहीं कैसे रहना है पबली के बीच में तुम लोग दंगा फसाद करते हो तुम सब को पुलिस के चार्ट डंडे पढ़ेंगे ना तब सही रास्ते पर आजाओगे सार आप पेरे रास्ते को समझ ही नहीं पा रहे हो तो एक्सक्यूज मी सर आपने गलत इंसान को पकड़ लिया कॉलेज में वो लोग मेरी रैगिंग कर रहे थे इन्होंने तो मुझे बचाया है अब तो आपको पता चल गया ना कि मेरा ट्रैक रेकॉर्ड कैसा है सर थांक यू आपने मेरे लिए बहुत रिस्क उठाया तुमारी उसके लिए पुलिस वाले हैं हंड्रेट नंबर्स में डायल करना वो सही अड्रेस पर पहुंच जाएंगे तुम्हें पुलिस टेशन में ज्यादे दिर रोखना नीच चाहिए जाओ बाइए रामसी जी सर उस लड़की के हिसाब से ये बिल्कुल बेकसूर है जी है सर तो फिर इसके नाम से कंप्लेंड क्यों दर्ज किया गया मेरे खिलाब किसने कंप्लेंड लिखवाई है शंकर जी ने लिखवाया है सर कौन है यह शंकर उसे पुलिस टेशन बलाओ शंकर जी उनको आने में आदा खंटा लगेगा तब तक बिरेनी ओडर कीजिए ना सर इसने कॉलेज में हो रहे है रैकिंग का विरोत किया लड़का बहुत ही शरीफ है अपना कंप्लेंड वापस ले लिजे अच्छा यह बताईया इसे आप जानते कैसे हैं मेरे पापा है सर अब झाल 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 पापा भी ना सारी दुनिया का कहां मानते हैं लेकिन खुद के बेटी का कहां नहीं मानेंगे अरे मेरी किसमत में पढ़ाई नहीं लिखी है तो इसमें मेरी क्या गलती बेटा गलती करता है तो पापा उसे डाटते हैं लेकिन ये तो दूर भागते हैं नमस्ते हैं तू तो फिर जयाकर जोईन हो गया सैलरी बढ़ा दी ना इसलिए भाई सब आपको आए कितनी दिर होगी काफी दिर से आया हूं हम बाद में बात करेंगे मैच बहुत इंटरस्टिंग है गिता बेटा गिता बेटा जरा दो कप स्ट्रॉंग कॉफी लेकिया बेटा बहुत टेंशन वाला मैच है शक्कर ज़रूर डालना कोई जरूरत नहीं है आपका शुगर 240 और BP 120 है दो बार हाट अटेक आचुका है ए शक्कर मत डालना ए रामाचारी तू कहां जा रहा है यहां पर बैठना इंडिया जीतेगा ना पक्का तू कहां चला तू बैठा रहेगा तो इंडिया जीत चाहेगी तू यहीं रहे अब दो बॉल बाकी है और छे रहें चाहिए जीतेंगे अंकल गीता कैसी है भाई साब अच्छी है वही मेरा ख्याल रखती है स्टेडी भी करती है दोनों काम में आवल है मेरी बेटी है कैसे अंकल अब मैं ठीक हो बेटा कॉंग्रेट्स पर्मोशन मिला है ना तुझे जी अंकल हैरी को आप नहीं पढ़ा है इसले तनी अच्छी नौकर के लिए आपका हैसान हम कभी नहीं पर सकते रिष्ट्यदारी में हैसान कहां होता है इनमें और मेरे बच्चों में क्या फर्क है दोनों तुम्हारा नाम रौशन करेंगे नाम तो जरूर रौशन करेंगे लेकिन वक्ती बताएगा कि अच्छे के लिए या फिर बुरे के ल करो प्लीज डिलीट मारो तो 500 रुपय लगेंगे 500 रुपया पुलिस वाले भी तेरे जैसे नहीं है 100 रुपय में सेट्लमेंट कर लेते हैं यह ले ब्लैक मेलर पापस लोटा दूंगी तो खुश हो जाओगे ना तो जान जल रही है जाके मोरे भाया की डिवीडी देख ले मेरा वहां बिल्कुल मन नहीं लग रहा था माँ यह कॉलेज भी सच में बहुत अच्छा है यह लोग चाहे कॉलेज में हो या फिर इस इलाके में अपने अपको संभालना किसी लड़के को ज्यादा इंटेटेंट मत करना अशोक आज के बाद दिव्या के मामले में कोई भी अटेंशन मतलो और हां तुम्हें कोई सतार है तो बता दो मैं उससे निपट लूँगी सर सर आज रामचारी कॉलेज में आया है क्या क्यों तुम्हारी अटेंडन्स शोट है या फिरको डिशन कि क्रॉबलम है या फिर कोई लुच्ट!! लटका तुम्हारे पीसे पढ़ गया है बताओ क्या बात है ऐसी कोई बात नहीं है SIMS54D उससे सिर्फ हाई कहना था मुझे इसलिए सिर्फ हाई कहना था वो डेली कॉलेज में हाजनी नहीं लगाता है लेकिन चाय की टपरी पर मिल जाएगा वहां जाके देख लो इखकुमी मिफ्रम चारी आज तुमारी यहां आया था क्या नहीं माडम वा सिग्रेट तो में लिपलंको तक गिरी ने लड़कियों को घूड़ता तेरे गर पे माँ बहन नहीं है क्या अशाल है तुरुक भाई, सच किया बताता हूं भाई वो मुझे देखती है तो मैं उसे देखता हूं उसके घर में बाप भाई नहीं है क्या वो भी फुल लोफर है भाई पक्का प्यार करने वाली लड़कियां जब मुढ कर देखती है दिल हिल जाता है वो किलर है बाहस उनकी आखों में इनकमिंग और आउट कोईंग दोनों दिखाई दे तो लब है भाई, लब सवन, दुबारा तेरी शिकायत आईना तो तेरा गाल लाल कर दूँगा इसे सुधार ने निकला तो यह मुझे कलित रहा पे ले जा रहा है यह उस लड़की में इतना इंटरस्ट क्यों ले रहा है उसका जादो चल रहा है पहले ही शर्ते रख देना तो आगे तकलिफ कम होगी उसमें गुसा बहुत है, वो किसी की भी नहीं सुनता उसे सिग्रेट पीने की बूरी आदत है माना के सिग्रेट की आदत बूरी है, लेकिन वो लड़का बहुत अच्छा है उसके जितना जिगरवाला लड़का इस पूरे कॉलेज में ढोन कर भी नहीं मिलेगा उसकी हसी, उसकी बातें कैसी है? भाई, कॉलेज का टाइम हो गया, मैं जाओं क्या? ए, तेरा टाइम पूरा करूं क्या? और बोलूं क्या भाई, बार बार उसके करीब जाने का मन करता है वो और उसकी बातें याद आने लगती है बोल तो एकदम सहीरा है अरे डबा, यार उसे क्या हो गया? मेरे हिसाब से रामचारी को लव हो गया है लव हुआ है? हाँ वो भी रामचारी को? हाँ मतलब उसके रस्ते लग गए अच्छे ये बता, ये वन वे है या टू वे है? उसकी हरकतों से तो मुझे लग रहा है कि वन वे ही होगा अरे भाई तो तुझे उसकी मदद करनी चाहिए क्यों भाई रामचारी? ये प्यार बहुत खतरनाक चीज है भाई सोच समच करी कुदना इसमें सोच कर मैंने जिंदेगे में कभी कुछ नहीं किया ये प्यार भी बिना सोचे हो गया है तेक रामचारी अकेला है इसलिए आराम से जी रहा है यह ब्रेम रोग जब लगता है तो ड कउपा करनी पड़ती है मिलना पड़ता है और ये सिग्रेट छुपा छुपा के पीना पड़ता है पैग भी लिमिट रगाना पड़ता है ये सब तेरे भस की बात नहीं है यार अच्छा ये बता कल को उसका भाई दिवार बनेगा तो तू क्या करेगा उसी के एरिया में उससे दोड़ा दोड़ा के मारूंगा जो इसका साला बनेगा उससे तो चुलू भर पानी में डूबना पड़ेगा आपकी द्वारा डाइल किया हुआ नंबर ब्यस्थ है क्रिपिया थोड़ी देर बात प्रैद नगरे अफों नहीं इठा रहा है एसा क्या वित काम कर रहा है वो हमारे हीरो के सबसे बड़े फैन की, हमारे हीरो के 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 फैन की, हेरा भात है, रामाचारी, स्टेज पर तो तुमने कमाल ही कर दिया, और केस्ट्रा है के तुम आज के सबसे बड़े सुपरिस्टार हो यार, औरों क क्यों तुम्हारे मूबाइल में बैलेंस नहीं है क्या कल से लेकर आज तक दस बार पॉन कर चुकी हुम है फोन उठाने में तुम्हें प्रॉब्लम क्या है लड़कियों का नंबर लेने के लिए लड़की तडबते हैं एक मिस्ट कॉल दे दे तो मुबाइल का दम निकलने तक बात करते हैं और एक तुम होजी से कोई फर्क ही नहीं पड़ता क्यों अगर ये सिम चाहिए तो कल से तुम्हें रोज कॉलज में प्रेजिंट रहना पड़ेगा ये रामाचारी, तत्तु और डबबा के रात को मिलने की जगा है जो एक चाचा हमारे लिए छोड़ गया है हम तीनों मिलते मिलते दोस्त बन गया है और पिते पिते ख्लोस फ्रेंड हो गया है कि ये साइड में रखा ब्लैकबोर्ड क्यों है ये रामाचारी का कॉंसेप्ट है हम लोग क्यों पिते हैं इसका कारण हम लोग यहां लिखते है रीजन जानने के बाद रामाचारी डिसाइड करता है कि कि इतना पीना है हॉस्टल में रहने वाली मेरी बहन घर लोट आई है सिस्टर सेंटिमेंट सिक्स्टी अर डबबा अब तू बता मैं क्या बताओं लव फेलियर है आज भी सिर्फ सोड़ा कम से कम थर्टी तो पीने दे यार लव और पैसे के माल में में जो फेल होता है वो एक नमर का लूसर होता है या तो खुद को समालो या गम फूल जाओ इतने से गम नहीं जाएगा मुझे यह पीना पड़ेगा 120 लिखा 120 किस खुशी में बाई लव पहले 30 उसका पता लगाया उसके लिए दूसरे 30 मेरा मोबाईल तोड़ा इसलिए तीसरे 30 मेरा सिम कार्ट ले गई इसलिए और लास्ट के 30 मुझे डेली कॉलेज जाना पड़ेगा उसके लिए चीर्स प्यारे इतनी जल्दी डेवलप्मेंट कैसे हो गया जिसे तु ढूंड रहा था वो मिल गई वो भी तेरे लाके में लगता है वो लड़की तुझ में ज्यादा इंट्रेस्टेड है देखना या किसमत का भी क्या खेल है जो लड़के हमारी तरह शाराफत की सिंदिगी जीत रही है वे मैं सुन रहा हूं तो इसका मतलब यह नहीं कि जो मन में आया वो बखता चला जाए तू मेरा सपोर्ट कर या मत कर रामाचारी तो प्यार की राह में निकल चुका है कल से हमारा प्यार बिना है रुके चलता चला जाये सुन उस लड़की ने ओके करी दिया है तो किस बात दर आज से तुम दोनों के प्यार को मेरा फुल सपोर्ट उसके घरवाले क्या कोई भी बीच में आया तो मैं तेरे साथ ख़ड़ा रहूंगा अब आगे मैं क्या करूं और क्या करेगा जाके प्रोपोस्ट कर यार तुझ लड़की को तुने अल्मोस्ट पटा लिया अब घरवालों को पटा वरना लास्ट मोमेंट पे बुलेगी ओहो मेरे घरवाले नहीं मान रहे और तुझे टांग दे दें क्यों इसे घर तक इसे अड़या हो ज़न सकते हैं ताथा, ताथा, ताथा क्या बॉस सबको यहां से बाहर निकलूं क्या मैं यहां रेप करने आया हूं क्या तु अपना ठककन बंद रहा है मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है यहां आईए मास्टर जी यू कंटिनियू फाइव फोर ट्री टू क्या बताओं जब से तुम सिम काट ले गई हो मेरा फोन आना ही बंद हो गया है तुम्हारे जाने के दस मिनिट बाद मुझे हैसास हुआ कि तुम सिर्फ मेरा सिम काड ही नहीं ले गई बलकि मेरा दिल भी ले गई हो आज के बाद अननन नंबर से ही नहीं कॉल सेंटर से भी फोन करोगी तो भी रिसीव करूँगा सिर्फ मोबाल से ही नहीं पबलिक बूच से भी मिस्ट कॉल दोगी तो भी उसका जवाब दूगा इसके अलाबा तुम्हारे पहचान का कोई लॉयर होगा तो मुझे एक एंट यूनो दिल में एक लहर से उठ रही है टेंशन में सेंटेंस फॉर्मेशन गलत हो गया हो तो एड़्यस कर ले ना इसमें शादी का जोड़ा हल्दे कुमकुम चूड़ियां फूल सब कुछ है आज के शुब मौके पर मैं इसे तौफे के रूप में तुम्हें प्हेंट दे रहा हूं ये मेरी जिन्देगी का सबसे बड़ा खुशी का मौका है वैलेंटाइन डे के दिन ग्रीटिंग एक हिंदुस्तानी लड़की से अपने प्यार का इजहार बिल्कुल इसी तरह से करता है मेरी जिन्दगी में जिस लड़की को मैंने पसंद किया है वो फर्स्ट एंड लास्ट लड़की तुम ही हो आज से तुम बस मेरी हो और मैं बस तुम्हारा मैं जानती हूं तुम रामाचारी हो मेरा नाम है मार्गरेट मार्गरेट तुम्हारे माबापने तुम्हारा नाम कला शीला चंचला वगएरा कुछ भी नाम रखा होगा astrology numerology के हिसाब से ABC कुछ भी एड़ किया होगा लेकिन आज से इस रामाचारी के लिए तुम मार्गरेट हो कितने अच्छे डंग से प्रपोस किया है यार ना कर दे इस नागराज से तेरा रिष्टा नहीं जमेगा तेरा नाम क्या है कस्तूरी तो फिर तुस्वर ना होगी हां हां मेरी अच्छी बुरी आतफों के बारे में इन दोने ने बहुत रिसर्च किया होगा आस पास के लोगों से जानने के बाद ही लड़कियां ओके कहती हैं मेरे बारे में तुम्हें जरा सा भी डाउट हो ना तो इन चम्चियों से नहीं सिधे मुझ से पूछना है चलता हूँ आज के बाद फोन आता ही रहेगा 24 आर्स मोबाइल आनी रहेगा रामचारी तुम कॉलेज में आते हो एक निंग क्लास नहीं अटेंड करते क्योंकि मैं बिना क्लास के पास होता हूँ कहा ने जा रहे हो मुझे इस सर्प्राइज है यह सप्राइज फिचया है क्पूर्द पता चल जाएगा क्या है तो जिस सप्रेञग्का रहता हूं तो कि मिलने वाली हो वहहां सहाँ एक मिनित बहूं बस एक ब्रखना चरह ज्यादा नॉट किया न मिलाउंगा नहीं है से मत बोल अपने एक साइप्रेंट रोक नहीं पारो मिलाना मिलाना चल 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 है मार्गरेट यह है मेरा क्लोस फ्रेंड यह है मेरा सप्राइज अरे ग्यार यह मेरी बेहन है बैया सुनिये तो हाँ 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 फ्रेंड की बहन से दूसरा फ्रेंड प्यार कर बैठा और यह लड़की कौन है जाने बिना उसे टिप्स दे रहा था बहुत बड़ी गड़बड हो गई इसलिए कहते हैं फ्रेंड्स को अपने घर बुलाकर उसे खाना खिलाकर अपनी बेहन काखी चाजी और यहां तक की भाभी से भी मिलवा दो अब यह गधा अगर रामाचारी को अपने घर ली जाता तो इतना कन्फूजन नहीं होता फुल बॉटल मेरी बैंसे मेरा इंट्रोडेक्शन कर वाया उस पर एक नजर रखना कहने से पहले तुने उस पर तुनों ही नजर रख दिया अच्छी दूस्ती दिवाई दोस्त जो इसका साला बनेगा उससे तो चुलू भर पानी में डूबना पड़ेगा यह क्या किया मैंने अपने ही हाथों से अपने अरे दत्तु तेरी भावी से आज मुझे मिलना है यार समझ में नहीं आता कौन से कलर काट्रेस पहनूँ लड़कियों को कौन सा कलर पसंद आता है अरे सुन यह लड़कियों को जनरली कौन सा कलर पसंद आता है औरों के बारे में तो नहीं जानती पर मुझे औरेंज पसंद है औरेंज पहन कर जा औरेंज पहनू थैंक्यू यार यार दत्तु जो होना था हो गया ना कुछ मत बोल यह मेरा पोस्टनल मैटर है इसकी क्या नोटंकी चल रही है यह गलती जान बुझके थोड़ी किये और जानकर होया अंजाने में गलत तो गलती होता है भाई होने के नाते वो बिल्कुल सहीरी एक कर रहा है एक बार उसकी जगा खड़े रहकर सोच कि देख समझ जाएगा देख तुछे टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है ओफिस में जाकर अपना एप्लिकेशन फिल अप करते मैं बैंक जाकर तुरंत आथा जंदी जाना रामाचारी मेरी अबाँ रामाचारी आज तुम क्लास अटेंड करने वाले हो बैठिए भाई बास नमस्ति भाई कुछ निभर को है और आसमी ड्योग रूँ हुआ उयुआ रामचारी तुम मुझसे ऐसे बिहेव कर रहे हो जैसे मुझे पहचानते ही नहीं मुझे अवोइड ही करना था तो कॉलेज आने की क्या जरूर थी एक दूसरे को चाहने के बाद ही हमें पता चला कि तुम दत्तु के फ्रेंज हो और मैं दत्तु की बहन हूं इसमें हमारी क्या दोस्ती गैरों को अपना बनाने की ताकत रखती है लेकिन प्यार अपनों को भी प्राया बना देता है तुम से पहले दत्तु मेरा फ्रेंड है फ्रेंड को हर्ट करके मुझे खुशी नहीं मिल सकती समझी दत्तु को मैं मनाऊंगी क्या कहा वो लोफर रामाचारी तुझे पसंद है तुझे कै किसी पागल कुत्ते ने काटा है दत्तु के साथ जब उसकी फ्रेंडशिप देखती हूं तो वैसे ही मेरा खुन खौलता है अब उस पर तु उससे प्यार कर बेची मा रामचारी को बिना जाने उसे बुरा भला मत कहो वो क्या है ये मैं जानती हूं ए दत्तु सुना तुने ये रामाचारी से प्यार कर बैठी है इससे पूछ इसका दिमाग खराब हो गया है क्या चाहे कुछ भी हो जाए ये मुझे मन्जूर नहीं है समझा दैसे मुझे किसी से भी पर्मिशन नहीं लेनी है आपकी बेटी होने के नाते मेरा फर्स था इसलिए बता दिया लाइफ पार्टनर सेलेक्ट करने के लिए डिसिजर मेकिंग अबिलिटी और कॉमन सेंस दो नहीं मुझ में है शादी से पहले पापा पी रस्पॉंसिबल थे आपन के बारे में सुचने की ज़रत नहीं है दत्तु मा रामचारी के बारे में कुछ भी नहीं जानती इतनी सालों से तुम उसके साथ रहे हो तब भी तुमने उसे पहचानने में गलती कर दी तुम्हें बता दूँ कि एक लड़के के बिहेवियर से उसकी कैरेक्टर का अंदाज लग जाता है और इस मामले में वो खरा सोना है जबसे उसे पता चल्ता है कि मैं तुम्हारी वहन हूँ तब से वो मुझ से ठीक से बात भी नहीं करता है तुम्हें हर्ट करके उसे मेरा साथ गवारा नहीं तुम्हें के लिए आख रेंचीप आप सु सुरी यार इसलिए मैं सिर्फ एग भाई बनकर नहीं सोचा यार फ्रेंड बनकर मैंने तो सोचा इने वह इस्वार्थी बढ़े यार अथा लिए जीजा बोल यार वाव वाव साले जीजा जी अभे साले हम पुराना रिष्टाह रिवाएंगे तुम दोनों साला जीजा बन गए है उस खुशी में मैं एक वार रहा है है यार एक पैक ज्यादा मार रहा है उसमी के है अब बहुत देर हो जुकी है जो प्यार में बाजी मारता है उसे टॉनिक और जो फेल होता है उसे नो टॉनिक है ना जीजा जी अरे मेरा साला हमेशा करत रहा है मेरी हिज़त है कि या जीजा जी लोब यू I love your sister Oma, Yuma, Oma, Oma, Yuma, Oma, Oma, Yuma, Oma मैं हूँ थोड़ा से ली जाना और तू होटे चली जाना सोचा नहीं था, जाना नहीं था तुझसे होगा इतना प्यारा अब तो यारा आलम है ऐसा तेरे बंदाय मुझको करा You are my bonfire, baby You are my desire, baby You are my bonfire, baby You are my desire, baby तू जो मुझे मिली जाना मुझे मिले खुषी जाना मैं हुँ थोड़ा से ली जाना और तू होटे चली जाना नजाने कैसे प्यार हुआ, खेल गया मैं इश्क का जुआ तू जाने कैसे प्यार हुआ, खेल गया मैं इश्क का जुआ हो गई कुबूर मेरी दुआ, मिली जन्नत तूने जोचुआ तुझे ही मैं सौचू, तुझे ही मैं ढूनो बेच्या जान आ तुमसे इंतिसार करना। तू मुझे ना मिले, तुझे मुझे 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 जाना क्या हुआ? मुछे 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 25 जा ना हो तुझे परेशानी मेरे तो अब ये हठानी ना हो तुझे परेशानी मस्ती में तु सब कीनानी शेता विदे तुझे सलामी तुझे है मैने चाहा तुचाना कोई आहा बेचैन हो जाओ हापी पर्स दे तुझे ना मिले यू आए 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 गुआ जा रहे हूँ जाना जरूरी है क्या? मैने तुमें बताया था ना मेरी क्लोस फ्रेंड की शादी है मुझे जाना ही पड़ेगा सिर्फ तीन दिन के लिए जल्दी लोट कर आऊंगी तुम्हारी लिए सिर्फ तीन दिन है लेकिन मेरे लिए पूरे चार हजार तीन सो बीस मिनिट है फ्रेंड साथ में मैं बाद में मेसेज करती हूँ सोच रही हूँ अगर तुम साथ होते तो और मजा आता मिसी रामाचारी इलाव यू दिव्या अज शादी तो मेरी है लेकिन देखा जाए तो मुझसे ज़्यादा तुम खुबसुरत लग रही हो लेकिन कुछ तो मिसिंग लग रहा है मूँ ठीक नहीं है यार बोर हो रही हूँ ब्रेकफास्ट में सूजी सचीन के बिना क्रिकेट और यह रामाचारी के बिना मारगरेट बोर ही तो होगी न यह लड़कियों का ड्रेसिंग रूम है तुम क्या करें हो यहां किसे करिए पागल होगी क्या कोई नहीं है बेकार टेंशन दे रहे हैं सबको रामाचारी रामाचारी वादर छिल्दी भेंको फादर शिर्ट जल्दी पहेंको फादर सिगर्ट कि दिमाग कड़ ही हो गया है मुझे हर जगे बस वही दिख रहा है और पागलों की तरह बात भी कर रही हूं कौर्टर पिला एक बंदर जैसी मेरी हालत हो गई है कितने सुकून से रह रही थी उससे दिल लगा बैठी बदा नहीं क्यों यह सोग यहां हाँ हो रेल है या खयाल है रियाक्ट मत करना वरना फबले की ज़े पूरी मेंटर संजेगी करो कोगो अच्छा इतनी अकड कोई बात नहीं इस मिस्टर डिजारेबल को कोई भी मिल जाएगी एलो एक्सक्यूज मी गर्ल्स एक मिनिट रुको एक मिनिट रुको क्या तुम सच में आए हो तुम मुझे छोड़कर यां रह सकती हो लेकिन मैंने रहे पया मुझे यकीन ही नहीं हो रहा मैं तुम्हारे बिना एक फल भी नहीं कि रह सकती इसका ऐसास मुझे कल ही हुआ इसलिए तो मैं रात को गाउं छोड़का सीधा तुम्हारे पास आ गया डिखा लांट्रेर हमारी अधं। फ्रेंज आपने थीक सुना जस्ट फ्रेंज हैं हम दोनों की बारे में कंफीज हो कर कही गॉसिप मत बना और ठीक हैं जस्ट प्रेंण्ज हो इसके जल्दिया पर ब Wür औक यह क्या चेस्स फ्रेंड इतनी बार कहने की क्या जो रहा थी नहीं तुमने जो कहा उसे मेंटेन करा था वरना यह हमें लवस समझ लेती मतलब हम दोनों लवस नहीं है क्या अरे मैंने तो यूही कहा देखो हम लोग लवर्स हैं यह सभी लोग जानते हैं बस ना वो लोग पूछें और लोग बता हैं आजा हां बस अबस्टाइब रहां चीटिंग है यह चीटिंग है तुमने देखा ना लवली कितनी खुश थी हर लड़की का सबसे बड़ा सपना होता है उसकी शादी सालों तक वो उसी सपने को सजाती है तुम बताओ हमारी शादी के बारे में तुमने कुछ सोचा है मार्गरेट हम हर किसी की तरह बोरिंग शादी नहीं करेंगे डिफरेंट और टाइब से करेंगे पहले तो हम हनीमून मनाएंगे उसके बाद एक स्वीट नियूज आएगी उसके बाद माता-पिता बनेंगे उसका नामकरन करेंगे उसके बाद हमारे बच्चे का फरस्ट यर उसके बाद शादी और बाद में रिसेप्शन मतलब मैं यह इसलिए कह रहा हूं कि हर बच्चे की एक तमन्ना होती है ना कि वो अपने माता पीता की शादी देखें हम बच्चे की खुशी को नहीं चीनेंगे नहीं मार्गरट बिलकुल नहीं हमारे रिलेशन के बारे में हो य मोर खड़ा रहेगा और मैं इंद्र धनुष की ऊपर से चलकर आऊंगी चारों तरफ दिये होंगे मैं सबसे पहले अपना दाया पैर रखूंगी कि मार्गरेट वेट्स रामचारी इतने लंबे प्रोग्राम के बारे में पहले से पता होता तो मा कसम गोवा आता ही नहीं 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 मैं तो मजा कर रहा था यह क्या है है यह बाव प्रोग्राम शुरू हो गया चलो इसे हैं हैं अपने जिगर का टुकड़ा अब तुम्हारे हवाले करता हूं अगर उसे कोई भूल हो गई तो नाराज मत होना प्यार से समझा देना वो समझ जाएगी मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी बच्ची को सदा खुश रखना येस अंकल सारी वो मैंने सोचा कोई रिसेप्शन का प्रोग्राम होगा सर आपने तो मुझे एमोशनल कर दिया आपने बिल्कुल सही कहा मुझे भी ऐसा हैसास हुआ जब से वो मेरी जिन्दगी में आई है सिर्फ सपने ही सपने हैं पूरी जिन्दगी उथल-पुथल हो गई है तो सि सिर्फ उसी की वज़ा से है उसकी पूरी जिन्दगी उसकी सारी खुशियां उसने मेरे हवाली कर दी हर पल बस उसी कही ख्याल रहे और डर भी लगता है कि कही गल्ती से उसे मैं खोना बेठ हूं उसकी आखे उसके होट मैं जब भी देखता हूं तो सारी दुनिया भुला क टेख कर एक बच्चा बन चाता हूं। उसकी शादी होने के बाद हो सकता है कि वह अपने माबाब से बात ना करें। या यह भी हो सकता है कि वो महनों तक उनसे ना मिले, लेकिन उसे एक पल भी मिस्किये बिना उसका ख्याल रखूँगा, वो मेरी बनने के बाद उसे सीने से लगाने वाला पापा भी मैं हूँ, और हर पल प्यार देने वाली मा भी मैं हूँ, उसके हर पल हिवाज़त करूँग पर शंकर मूख खोल मिठाए खाए आज मैं इतना खुशू की बता नहीं सकता मेरी बेटी गीता और हरी की शादी तै हो गई है यह मेरे लिए बहुत खुशी की बात है पास क्लास अरे यह क्या कर रहे हैं आप बादा चाहिए आपको इधर लाइए यह क्या बात हुई तू ल तेरे जैसे सास ससूर हरी जैसा पती मिला अब मुझे कोई चिंता नहीं मुझसे जादा खुश नसीब कौन होगा तुम बता बेटा तुम खुश तो हो ना अरे अंकल यह आप क्या कह रहे हैं पापा जो भी कहेंगे वह सही है इंडिया और पाकिस्तान के मैच में इंडिया के जीतनी जीतनी खुश ही मिली है अब यह करके रहें आप जल्द वर्ल्ड कप होने वाला है देखना है या नहीं देखना पहले स्टेटमेंट पढ़ना फिर साइन करना है सुधा गुवा के फोटोस देखो कितने प्यारे हैं आप देखो लबली बहुत प्यारी लग रही है हाँ यह लो कि शादी बहुत शांदार हुए थी अरे सुधा मा सारी मैंने उसे मेसेज किया था कि मैं उसे बहुत मिस्स कर रही हूँ और वो बेवकुफ गो आ गया आप मान क्यों नहीं जाती मा जैसे आप सोचती है वैसा नहीं है वो मुझे बहुत चाहता है मा शुरुवात में सभी मर्द ऐसे ही होते हैं शादे के बाद व हमें कुछ समझ में नहीं आता क्योंकि माबाप पर डिपेंड रहते हैं उसके बाद जिन्दगी क्या है यह पता चलता है अरे मैं कह रहा हूं है सर अरे नहीं भाई देना ही पड़ेगा अरे सर लेकिन मैं गैरेंटी ले रहा हूं न एको साबस्टे में है मैं निकल चुकी हूं तुम का हो मार्गरेट मेरे दोस्ता एक लफड़ा हो गया तो उसमें उसके गलती नहीं है बस उसके ओपर केस दरज हो गया है तो उसे सॉल्व करके किसी तरह चुड़ा लो उसके बाद शॉपिंग चलते है इस ओके देखो मैं क्या रही है उसके लेंज के लिए जाना है कहां हो मार्गरेट पता नहीं क्यों सुबह से मेरी तभीयत खराब है मेरा कई जाने का मन नहीं कर रहा है तो अच्छा ओके अपना ख्याल रखना ठेक एर ओके बाए अचल मैच तकते हैं तुम्हारा घर रोड नंबर फाइं पर है ना तुम इस वत कहां पर हो तुम लंच पर क्यों नहीं गए अरे लंच में किसी और दिन चली जाओंगी उससे इंपर्टेंट है तुम्हारी हेल्थ बुखार अभी भी है टैबलेट ली तुमने डॉक्टर के पास गई या नहीं बताओ मार्गरेट मैंने तुमसे जूट बोला कि मेरी तब्यात खराब हुई है मुझे बुखार हो गएरा कुछ नहीं था इंट्रेस्टिंग मैं चल रहे थी मार्गरेट तुम्हारी खुशी के लिए मैंने सोचा कि मुझे खुश रखने के लिए कितनी मार्चूट बोला है अरे मैंने कभी तुमसे जूट मार्गरेट प्लीज मेरी जब तू यहां कुछ नहीं कर पाया तो वहां जाके क्या करेग तुम लोग टॉनिप कियोगे तो मेरा नाम लिखना मैं प्योंगा तो तुम्हारा नाम लिखोंगा चल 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 एडबा टेंचन मतले मैं जल्दी आ जाओंगा मार्गरेट क्या हुआ मेरे फ्रेंड को औरजन्ट खून की जरूरत है इसलिए फोन करके बुला हां चलो उसे कुछ नहीं होगा तुम फिक्र मत करो सर्थ बीट चेक किया है मैंने ऐसा लगता है कि आपने बहुत ज्यादा स्मोक किया है तो फिर तीन घंटे तक हम आपका ब अरेंज हो गया अब कोई प्रॉबलम नहीं होगी प्रॉबलम अब उससे नहीं मुझे हो रही है तीन वक्त सिग्रेट ड्रिंक्स फ्रेंड्स भटकना मजा करना यही जिल्दगी है क्या मुझे थोड़ी ना पता था कि मुझे तुम्हारे फ्रेंड के लिए घून देना सच किए हैं अगर वही पैसे सेफ किये होते तो आज तुम्हारे पास एक ने सर नो कार मुझे यहीं इसे कहते हैं प्लानिंग तुम्हें नहीं टाइम की की मत है और नहीं पैसों की तुम सिगरेट पीती हो गया टाउनिक लेती हो क्या तो फिर तुम्हारे पास नैनो कार क्यों नहीं आई एक एक बेकर में क्यों परेशान हो रहा है लव में ये सब चलता रहता है एक हफते से मैंने उसे बात नहीं किये यार वो भी मुझसे मूँ फुला कर बैठी है कल उसका बिर्थडे है उसने मुझसे कहा था कि इस बार का बिर्थडे हम अलग तरीके से मनाइंगे किसी भी तरह उसे मना कर खुश करना पड़ेगा रामाचारी रामाचारी देख देरे पापा को क्या हुआ क्या हुआ जल्दी आकर देख हैरी ने लेंटर में लिखा है कि वह घर चोड़कर जा रहा है चैट यही सत्मा यह सेंदेंगर पाए क्या है कर दो कर दो दिव्या, दिव्या, हुट्जा, हैपी बर्ड़े, मा, तु जल्दी से त्यार हो जा, हम मंदिर चलेंगे, हुट्जा, शाम को पाटी करनी है या फिर रामाचारी कहीं ले जा रहा है, सुधा, आजाओ, सबलकर, रामाचारी औरफ अ刺या, भार की है फ़्या, कि एक हुएbereich जारी, या ले रहा है, मॉन्यकष्पु जगे बाई कि रामाचारी कि अगरेट मैं जानता हूं तुम उसे बहुत नाराज हो लेकिन मेरे घर की प्रॉब्लम है खेर छड़ो है यापी बर्थ देट टू यू मार्गरेट समझने की कोशिश करो आज तुम्हारा बर्थ डे है तुम्हें खुश रहना मेरी सारे खुशियां बरबाद हो चुकी है अब कोई खुश नहीं बची है मार्गरेट मैंने चान बुच कर नहीं किया पहले सुनो तो क्या हुआ है तुम्हारे पास हर बात का रीजन होता है ना हमेशा स्क्रींपे तैयार करके आते हो उस दिन तुम्हारा फैन पूली स्टेशन में था परसन तुम भीमार थे आज क्या भाना है तुम्हारी मम्मी की और भरोजा किया तो सोचती हूं क्या होगा लवर अक्सर एक दूसरे का ख्याल रखते हैं एक दूसरे के लिए वक्त निकालते हैं और जब दोनों का रिष्टा पक्का हो जाता है टेकन फो ग्रांटेट है ना है आज तुम्हारा जनम दिन है इसलिए मैं तुम्हारा दिल दुखन नहीं चाता तो तुम कुछ भी पके जा रही हो मैंने तुम्हारा दिमाग खराब नहीं किया तुम ही मेरे पीछे लव-लव करती हुई आई थी हर किसी का अपना एक संसार होता है लव होते ही सब कुछ बोलने के लिए मजबूर तुम ही करती हो पल पल मैं तुमसे प्यार करता हूं इसका मैं प्रूफ नहीं दे सकता फोन नहीं किया या समस नहीं किया तो इसका मतलब यह नहीं कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता तुमने जो कुछ भी कहा वो मैं नहीं कर पाया तो मैं लापर्वा इसे स्वार्थ कहते हैं जी हां स्वार्थी हूं क्योंकि हम शादी के बाद हमारे मा बाप फ्रेंट्स सब को छोड़कर चुब जब पराए घर में चली आती हैं उसे तुम स्वार्थ मत समझो वो प्यार है बिल्कुल सही कहा तुमने मैं ही लव लव करके तुम्हारे पीछे पड़ी थी लेकिन लव क्या है तुम नहीं जानते तुम पर भरोसा करना मेरी गलती थी क्या भरोसा तोड़ा लड़कियां हमेशा प्लान करके ही आती है तुम्हें मुझसे कई ज्यादा तुम्हारी सिक्योरिटी इंपोर्टेंट है हर लड़की एक लड़की के बार में उसका बैग्राउंड जानकर उसके बाद सोच समझकर उसे आई लव यू कहती है लेकिन हम लड़के वैसे नहीं होते हमें जब भी किसी से प्यार होता है तो उसी सेकंड वो कौन है उसका बैग्राउंड क्या है उसका क्या है ये चाने बिना ही हम उसे आई लव यू कह देत मैंने कितनी बार समझाया फिर बें तुम्हें समझ में नहीं आया तुने इससे पसंद किया है जिसके एक चपल से ज़्यादा आउकात नहीं है अपने खुद के घर में ऐसे लड़के के साथ तो अपने पूरी जिंदगी बरबात करना चाहती है बीच चौरा है पर बिना सोचे वो तेरी बेसत ही किया जा रहा है क्या और क्या है तुम क्या जानो जिसकी खुद के इज़्जत नहीं वो मेरी बेटी से क्या प्यार करेगा च्छी चल मेरे साथ दिव्या पापा मैं बच्पन से ही आप लोगों के लिए रामचारी से ज्यादा प्यारा रहा क्योंकि मैं मन लगा कर पढ़ता था मैं आपका हर कहां मानता था इसलिए आप मुझे ज्यादा इंपोर्टन्स देते थे मैंने इंजिनेरिंग किया है वो भी आपके कहने से नहीं मैं खुद चाता था इसलिए मैं पढ़लिक कर एक अच्छी नौकरी पाकर आप लोगों से हमेशा दूर रहना चाता था आपके दोस्त ने आपकी मदद की है तो वो कर्ज मैं उनकी लड़की से शादी करके क्यों च अगर उससे कोई फार्क नहीं पड़ता तो तू क्यों खाना पिना चोड़कर बैठी है यह प्यार नहीं है बेवकुफी है अब जी बोलिया अंटी हां है री खर चोड़कर चला गया है नहीं दे सकता नहीं मम्मी को दूंगा और नहीं पापा को दूंगा मुझसे ही बात कीजिया मैं एक्जाम में पास हो जाओं या फेल हो जाओं इससे आपको क्या करना है अंटी मेरे माबाप को कैसे संभलना है या मैं अच्छी तरह से जानता हूं गुडबाए रामचारी बातों में जरा मिठास रखो अच्छे बुरे वक्त में ये अपने ही काम आएंगे अच्छे बुरे वक्त में भाग कर आते हैं फ्रेंड्स रिष्टेदार तो बस पैसे वालों को कीमत देते हैं और फ्रेंड्स अपना बनकर फर्ज निभाते हैं नाश्ता हो गय मुझे तुमसे कुछ बात करनी है मार्गरिट बर्थडे के दिन मैं तुमसे कुछ ज्यादा ही कह गया मैं बर्थडे भूला नहीं था सच में मेरे पापा की तबियत खराब थी हाई भीपी की वज़े से मैं जानती हूं I'm so sorry अब पापा की दविद कैसी है अब ठीक है टेंशन में तुमसे कुछ जो होना था सो हो गया अब हम पहले जैसे नहीं रह सकते कॉलेज कात्म हो गया है हमारी प्राइयोरिटीज चेंज होने वाली है मेरी मम्मी तुम्हें अच्छा लड़का नहीं समझती और यह तुम भी जानते हो वह हमारे प्यार को एक्सेप नहीं क मेरी कातिर मा की खातिर हमारे फ्यूचर के खातिर देखो रामचारी मैने काजन से बात की है वो अपनी कंपनी में तुम्हें जॉब दिलने वाला तुम तो ऐसे करियो जैसे मैं कोई आवा रहो देखो अगर तुम्हें मुझसे तकलिफ हो रही है तो तुम मेरे साथ छोड़ सकती हो दुनिया की खुशी के लिए मैं अपने आपको बदल नहीं सकता सिंगल रहो तो कहते हैं लवर नहीं है लवर है तो पूछते हैं शादी कब है ब्रेक अप हुआ तो भी पूछते हैं डिवोस हुआ तो भी पूछते हैं खुशी से रहेंगे तब भी बात करते हैं दुख में रहेंगे तब भी बात करते हैं मैं लोगों की बातों में नहीं आऊंगा और ना ही मैं अपने आपको बदलूँगा तुम कहोगी कि सिगरेट छोड़ दो पीना छोड़ दो तो मैं एक बार इस बारे में सोच सकता हूँ मेरे मा के लिए ये छोड़ दो मेरे बाप के लिए वो छोड़ दो किसी और के लिए वो सब कुछ छोड़ दो तो अगर इस तरह में अपना चेंज करता चला गया ना तो तुम जिस रामाचारी को चाहती थी वो तुम्हें नहीं मिलेगा तुम्हें मैं खोदूंगा इस डर से मुझे जैसा तुम कहती हो वैसा नाटक करना पड़ेगा और चेहरे पर नकले मुस्कान बनाए रखना पड़ करूर है तुम्हें तुम इतने चीप होने के बावचूद मैं तुमसे बेशर्मों की तरह बात करती रहती हूं तुम इस जनम में तो नहीं सुधरों के मेरी घल्ती दिखते हैं मैं उसे सुथार लेता हूं और अपने माबाब की भी परवाह नहीं करता ध्यान से सुनो मैं और अपने तरीके से जीओंगा तुम्हें यह रामाचारी पसंद निया तो अपना रास्तान आप लो अ वारा कभी अपनी सूरत नहीं दिखाऊंगी मुझे खौने के बात तुम्हें है की मेरी कीमत क्या है तू क्या सोचती है तेरे जाने के बाद मैं मर जाऊंगा तेरे आ हो सौरी बुल-बुल टच हो गया ओहो ब्रेक अप हो गया तुम जैसी क्लासी लड़कियों को मेंटन करने की हैसियत उसमें है चलो मेरे साथ तुम्हें जन्नत दिखाता हो तुम लोग उसे देख कर क्यों गबरा रहे हो उसने अभी-अभी कहा कि यह मर भी जाये तो वह नहीं आएगा आज से अब उनकी प्रॉपटी है हां तेरा क्या फैस्दा है बेबी ए फॉर्मलिटी के लिए ही पूछ रहा हूं का यह वा का रहा हूं जढूma का भा का वा को अ बटावा बटावा. बख़का, बख़का. कि अ कि अ कि अ फडेड़ा उय बी कि अ कि कर दो रिस्ट का कर दो वह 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 आई! भाल हो झार्शोνεख लो झार्शों तो झार्शों जो पर कर दो कर दो कि यह सब क्या हो रहा है उसे प्यार करने का हक और छूने का हक इस राम अचारी को है और किसी को नए इसे पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं बाविश्य तो पहले ही भिगार चुका है इसके लिए हो सकता है कि एक्जाम कोई बड़ी बात ना हो लेकिन जो दिन रात मेहनत करके पढ़ाई करतें एक्जाम ही उनके लिए सब कुछ है बच्चों को पैदा करके सड़क पर छोड़ देना ही माबाप का फर्ज नहीं होता बेटा कॉलेज जा रहा है सिर्फ ये जानना ही ज़रूरी नहीं है वो वहाँ क्या कर रहा है किसकी संगत में घुम रहा है पढ़ाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये जानना ज़रूरी है ठीक कहा सर ये दोस्तों के साथ सिगरेट पीता है शराब भी पीता है पढ़ता नहीं है खुसा नाट पर है लेकिन इसने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे मेरा सर शर्म से जुग जाए और ऐसा करेगा भी नहीं ये पढ़ता नहीं था मेरे साथ बहस करता था इसलिए कई सालों से मैंने इसे बात नहीं किये लेकिन दूसरों के गलती के सजा भी मैंने इसे दी है और अक्सर पढ़ने वाले और ना पढ़ने वाले बच्चों में भीधभाव किया जाता है और अक्सर पढ़ने वाले और ना पढ़ने वाले बच्चों में भीधभाव किया जाता है अगर हम जैसे लोग अपने ही बच्चों में भीधभाव करेंगे तो वो बच्ची अपना दुखड़ा किसे सुनाएंगे सर पढ़ने वाला बच्चा है और ना पढ़ने वाला बच्चा बुरा है यह सोचना हमारी सबसे बड़ी भूल है सर इसकी चोट मैंने खाईए सर आप नहीं समझेंगे इसने यहां हाथा पाई की एक्जाम में सबको डिस्टर्ब किया कुछ तो जरूर गलत हुआ होगा तभी इसने ऐसा किया फिर भी इसकी तरफ से आप सबसे में माफी मांगता हूँ कि अधिन मैं तुझे बजपन में कभी मेला गुवाने नहीं ले गया कभी तरह बाल कट वाने नहीं ले गया पेरेंट्स टीचर मीटिंग में मैंने कभी अटन नहीं की कुल्डे कॉल्डे कॉल्ज टे किसी प्रोग्राम में नहीं गया मैं तुम्हारी मा कहती रहती है कि तुम बहुत अच्छा डाज करते हो लेकिन मैंने कभी तुझे देखाई निए अवेश अपना मुह पेर लिया पापा चलिए पापा लेट हो गया अरे पापा चलिए मैंने तेरा कभी डांस नहीं दिखा तो एक दो स्टेप दिखाना मुझे अभी देखाई बहुत रात हो गये लेट हो रहा है चलिए पापा घर चलते हैं चलिए अरे एक सुनना डांस करना मैंने तुझे कभी देखा नहीं पता नहीं आगे देख पाऊंगा यानी प्लीज प्लीज करना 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 प्लीज एक दो स्टेप बस करना जल्दी जल्दी करना तुझे तेरा बाप हूँ एक करना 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 आपक्र आपक्र, कर आपक्र. है अगरे! हालेवा! कि आपका फोन आया है मैं कितनी बार जूट बोल चुकी हूं कि आप मोबाइल भूलकर शहर गए हैं अब मुझसे जूट बोला नहीं जाएगा बहुत हुआ आप ही उन्हें जवाब दीचे अरे अलो उट अंकल मैं रमाचरी बोल रहा हूं कैसे हो कब आया अप कल पापा है क्या आप फापा घर में है ने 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 मैं उन्हें वहां लेकर आ रहा हूं ठीक है बेटा ओके अ रामाचारी भाई साब का चैरा देखने के इमत मुझे नहीं है हारी के बारीम पता चला तो यह सहन कर पाएंगे उनके हम पर बहुत इह सान है मैं उनके साथ्साथ नहीं कर सकता और अगर उन्हें कुछ हो गया तो मैं खुद को माट नहीं कर पांगे तो फिर कब तक ऐसे चुप रहोगे पापा उन्हें कुछ हो जाएगा यह सोचकर आप सच्चाई पर पर्दा डालते रहोगे तो फिर आपका क्या हाल होगा मुझ शुपाकर भागने से प्रॉब्लम सौल नहीं होती और बढ़ती है किसी और से उन्हें यह बात पता चलेगी तो आप उनकी नजर में गिर जाएगे अब तक आपने किसी के भी सामने अपना सर नहीं जुकाया और जुकाना भी नहीं कुछ नहीं होगा उनसे जाकर बात क किसी और मुझ आपने आपने कि अपने कि अच्छी अच्छी आपटी कि अच्छी नहीं कर दो मारगरेट आपकी द्वारा डाइल किया हुआ नमबर व्यस्थ है कितने ताजब की बात है रामाचारी को लेकर आज तुम मेरे घर में आये हो क्यों पापा के साथ सुला हो गई क्या तुम इस बच्चे को ठीक से समझ नहीं पाये थे थोड़ी जबान कड़क है लेकिन दिल का हीरा है मेरा बिटा केता ज़रा कॉफी तो लेकर आओ बाई साब मैं कॉफी बना कर ला दिए अचा ये बता तुझे क्या हुआ है मेरा फोन ने उठा रहा था बात नहीं कर रहा था आज कल बहुत बेजी है क्या मैं दुर्ग गया था अपने सारे पुराने दोस्त मिले सबको दावत दी है सबने बेटी की शादी में आने का वादा किया है मुझसे और एक तू है कि खामोश बैठा हुआ है कोई तैयारी नहीं पता है न भाई शादी की तारिक नस्थी का रही है भाईसा आपकी बेटी मेरी बेटी की तरह है और मैं हमेशा उसके खुशी चाहता हूँ देख मेरी बच्ची कहां खुश रहेगी मैं जानता हूँ यही सोचकर उसे तेरे घर की दुलहन बना रहा हूँ आप ठीक करें बिल्कुल ठीक करें आपको टेंशन लेने के कोई ज़रूत नहीं है टेंशन ना लूँ क्या मतलब है तेरा मेरा लड़का हरी वो सही नहीं है उस पर भरोसा करके मैंने बहुत बड़ी भूल किया है है यह क्या क्या रहा है तो भारी को यह रिष्टा मंजूर नहीं है वो घर चोड़के चला गया अब भाई साब आपको टेंशन लेने की ज़रूत नहीं है आम दोनों पर क्या बीटे कि यह सोचे बिना वो घर चोड़के चला गया कितना नालाइक निकला वो मेरा बेटा मेरे लिए मर गया समझो अब आप भी उसे भूल जाएए आप बिल्कुल फिकर मत कीजिए गीता के लिए उससे अच्छा लड़का ढूंदेंगे अगर आपको मंजूर हो तो मेरा बेटा रामाचारी इस घर का दामाद बन सकता है रामाचारी एक बहुत अच्छा लड़का है यह खरास होना है ऐसे आप भी कहते थे ना रामाचारी बिल्कुल सही रहेगा इस मुसिवस से हमें अब यही बचा सकता है भाई साब भाई साब मैं परिशान था कि आपको दीवी जबान में कैसे रख पाऊंगा इसी डर से मैं आपका फोन में नहीं उठा पा रहा था पर अब मुझे जरा भी डर नहीं है भाई साब मेरा बेटा रामाचारी है ना कर Storage आकुछ रहूँंगा आप भी खुश रहेंगे अमारी बेटे कीटा भी खुश रहेगी इसकी मेहरवानी से हमसब खुश रहेंगे का भाई साब मान जाए ना भाई साब इंकार मत करना मैं आँ जोडता हूं मनामत करना कि अपनी बच्ची को बहुत बढ़ा लिखा दौलत मन लड़का तेने से कहीं ज्यादा अच्छा एक अच्छे संस्कार वाला बड़ों की इजद करने वाला अच्छा लड़का दे रहा हूं कि इस बात के मुझे बहुत खोशी है है हलो दिव्या तुम्हारे लिए गुड न्यूज है रामचारी की शादी उसकी किसी रिष्टदर की लड़की से हो रही है अच्छा है तेरी तो जान बच गई उसी अगर तुमसे प्यार होता तो क्या वो ऐसा करता इससे उसने यह साबित कर दिया कि वो एक नमर का लोफर है इढ दिवा? अलो इवा हालू? अलो? मा मा क्या है दिव्या मा मुझ में जीने की कोई इच्छा नहीं बची मैं मरना चाहती हूँ यह क्या कह रही हो मैंने जहर पी लिया है मा मेरा प्यार मुझे नहीं मिला यह मैं अपने इचीना चाहती मा अशोक मैं मरना चाहती हूँ कैसी है वो वो अभी मारी नहीं है वो जिन्दा है या नहीं यह देखने आया है तु आखिर अपने आपको समझता क्या है हां तुझे किसने हग दिया मेरी बेटी के साथ खिलवाड करने का आप तु तुझे शांती मिल गए होगी हां चल अब निकल जा यहां से तु जाता क्यों नहीं है जा यहां से मेरा नाम दिव्या है इतना बड़ा कदम उठाने से पहले तुम्हें मेरी याद नहीं आई जैसे तुम्हें मेरी बड़ी याद आई सिंदा हूं या मर गई हूं यह देखने आये हो या फिर अपनी शादी का इंविटेशन कार्ड देने आये हो मार्गरेट मेरी मजबूर माना की हमें मिले बहुत दिन हो गए फिर भी मेरे दिल में ज़रा सा भी प्यार कम नहीं हुआ हर एक पल तुम्हारी यादों में तड़प कर बिताया है सोचा था तुम भी तड़प रहे होंगे पर वो मेरी भूल थी तुम्हारे बगैर मैं अप तो फिर मेरी चान कवाने का कोई मतलब नहीं नहीं अब मैं नहीं मरूंगी मैं जीऊंगी और खोश रहूंगी मार्गरेट मेरी मजबूरी क्या है जरा समझने की कोश्ची मुझे मच हुआ खिन आती है मुझे खुछ शादी करने जा रहे हो और मेरे सामें नाटा कर रहे हो थांक्स अब मैं समझी तुम्हारे दिल में मेरे लिए क्या जगए है उस दिन तुमने सही कहा था मेरे बिना तुम आराम से जिलोगे पहले भी बिंदास था और आगे भी ऐसा ही रहूंगा जाओ बिंदास जी मारगेरेट मेरी बात तो सुेंग इसा जा रहाति नहीं ह। एत़ चोचे लिए झालाiona, ए इसमाजारा लुचे लिए घ्टावारा लुचारी को सांजाओ लिए लुचे लुचे अप्टाया वेज़्णा डाऊ सेरीका लालoka हुन्या नहींे एफ अध। मैं कब से तुझे फोन कराऊं तुझे ने उठा रहा है यह देख कैसा लग रहा हूं हाँ यह मेरी शादी का जोड़ा है शादी का बाद इसे ये शंकर चला आजा ये मैं क्या देख रहा हूं रामाचारी के चेहरे पर दूले जैसी राउनक ए रामाचारी हमने पहले जो डेट फिक्स किया था उसी दिन गीता बेटी के साथ तेरी शादी होगी मैच फिक्स तुम भी बैठो शंकर और गिर्जा जी के सपुत्र रामाचारी जी का वेंकटेश जी और स्वर्गिये सुष्मा जी की पुत्री गीता के साथ मंगनी का रस्म संपन्न हो रहा है दिनांक 18 नुवंबर 2014 के दिन चित्र दुर्ग में दोनों परिवार ने ये शुब विवा करवाने का निश्य किया है यह यह शादी मुझे मंजूर नहीं मैं किसी और लड़के से प्यार गूश्माइब करती हूं यह बात मैं आपकी भाईया को भी पताना चाहते थी लेकिन अरे तुम पागल हो गई हो क्या इस बार में तुम्हें अपने पापा से कहे देना चाहिए था बहुत बार कोशिश की लेकिन नाकाम्याब रही यह बात आप भी जानते हैं पापा को दो बार हार्ट अ बार रहा है उसे यह भी नहीं पता कि मेरी शादी यहां तैय हो चुकी है ऐसे हालात में क्या कोरूं मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है भगवान के लिए आप किसी तरह यह शादी रोक दीजिए और मुझे बचा लीजिए प्लीज बहुत जल्दी बता दिया मैं यह शादी नहीं रोक सकता है सुनो हम मैं से कोई कुछ नहीं रह पाएगा यह सही है अंटी मुझे मैनेजर के पोस्ट के लिए प्रमूट कर दिया है अमेरिका में पोस्टिंग होई है ओ यह बात है कॉंग्रेट साकाश थैंक्स अंटी क्या मैं दिव्या से मिल सकता हूं या उसकी फोटो कोई मंगल सुत्र पहनाना है रुको अभी बुलाते हूं द झाल झाल जिन्दीगी में क्या हो रहा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मम्मी ने दिव्या की शादी एक लड़के से फिक्सखर दी और उसने हां भी कर दी धर पता नहीं प्यारे ये यले इससे पी कर तू सब कुछ भूल जाएगा पीकर प्रॉबmir कुछ देर जाओंगा लेकिन सॉल्व नहीं होगा सिगरेट और ड्रिंक छोड़ने के लिए कहा मेरे हेल्थ के लिए कि प्लानिंग करके सेव करने को कहा फ्यूचर सिक्यार करने के लिए चेंज होने के लिए कहा ताकि मेरा ही भला हो सके कि उसने मुझे बहुत कुछ सिखाने की कोशिश की लेकिन मैंने उसकी जरासी भी कद्र नहीं की यह अपनी बात क्यों नहीं समझ रहा है यार अगर इसका प्यार सच्चा है ना तो वो इश्वर इन्हें मिलाएगा याद रखना चाहिए शाम को साथी को अधरिक दर बेज़ दें नमस्ति आयायायायायाय सर विलकम विलकम क्या बात है बात है पास विलर में आयायायायाया बात बनेगी क्या है कुछ कहां आ अपने कुछ नहीं सर आप बैठ जाए और कितना बैठेंगे सुनिये सर मेरी बेटी की शादी फिक्स हो गई अठारा तारीख को है मैं भाग दौर तो नहीं कर सकता समझ रहा हूं शादी की तारीख बहुत करीब आ गई है इसलिए मैं चाहता हूं आप मेरी बेटी की शादी परस्नली हैंडल करें क्या कहा आपका घर भी चितर दुर्ग में ही है जी बिलकुल देट मैडम अठारा तारीख को यह लीजे इसमें शादी के सारी डिटेल्स हैं ओके ओके शादी ग्रेंड तरीके से हो यह आपकी जिम्यदार है देखिएगा कोई भी कमीना रहे जरूर सारा काम अच्छे तरीक यह अधारा तारीक को है यह कोईसीडेंस है या कहानी में कोई नया ट्विस्ट है हर जो भी है उससे मुझे क्या लो फाइल हो अर्व गिर गया सर सर यह दूसर्से मिल किया है संटुजन हो रहा है सर कौन तु जोड़ी है सर इह परफेक्ट जोड़ी अंधे को ले जाकर अं यहां क्यों आया है मुझे नहीं बता है इनकी बिशादी उसी दिन है तो इसलिए इन्हों ने इनका सारा अरेंजमेंट मैं ही करूँ पर्सनली हैंडेल करूँ इसलिए दोनों की पर्चेजिंग मैं एक साथी मुझे इनके साथ शॉपिंग करना मंजूर नहीं है मैं कॉंट्राक कैंसल करती हूं चलो मां हम किसी से ररकर क्यों जाए आप विक्र मत कीजिए पूचाही आप यहां बैटन्स देखा हां जलो शल्दी करो देखे री गूद यह पला देवी देखे वह बैंट देखे आप यहां बैठी है मैं उठ रहा हूं उनसे पूछिए इनसे पूछू इसके शकल से लगता है कि यह बहुत कंफ्यूस्ड है शर्मिला लड़का है एक्स्क्यू अधर बैठना जाता लड़की भी हां बैठना जाती आज भी इतने शंस्कार है सुपर जोडिए नई घरियो ना नेविमीब्यू ठीक है यह दास नैस में बस अभी हां ठीक है भूफ ट्रायकर निकरह सभी पाठी पूरी जिम्मेदारी मुझ पर ढिळ ढाल देते हैं मेरा कमिशन दूं पटापट गिन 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 कर अपनी जगह चुका देना ओके मंचला घुड़ा जी मैं ट्राइल रूम में चाह रहा हूं यहां सब संभाल देना मार्गरेट प्लीज मार्गरेट समझने की कोशिश करो ठीक शंकर ठीक इसमें मेरी कोई गलती नहीं है मार्गरेट बहुत अच्छी बात है मैं तुम्हे धोका देकर दूसरी लड़की से शादी कर रहा हूं वहा है रामाचारी यह पब्लिक प्लेस है चारो तरफ पहचान वालों की भीड़ है थोड़ा सबर रखो अहां वो अंकल मैं यहां यह रेस्ट रूम में हम लोग सारी सेक्शन में जा रहे हैं तू भी वहा यहां मेरी किस्मत है उसका फोन भी नहीं लग रहा है एक मिनट रुको इतनी स्पीर्ट से क्यों जा रहे हो 24 करेट गोल्ड होते वे इस उमा गोल्ड के पिछे क्यों भाग रहे हो यार दिल की प्यास को कूल करने के लिए नारियल पानी मंगाओ क्या टाइम बहुत कम है खो तुम रॉक प्लेस में क्यों बढ़ गए हो यार ओके पेचाना इसे बहुत अच्छा बैट्समन है वाव मा यह देखो यह वाली वाव सुपर्ब है यह तुछे पसंद आ गई सुनिये इससे प्लीज पैक कर दो सौरी मैडम जी यह इन्होंने ले ली है कोई बात नहीं दे अच्छेशी चीप साड़े हम लोग नहीं पहना करते अच्छी और कॉस्ली वालि दिखाई है ठीक है मेडम यह देखो बहुत मेंग है हमारी बहुक लिए उससे भी कॉस्तली साड़ी दिखाऊ जी सर यह संदो उससे कॉस्ली साड़ी दिखाऊ मुझे यह लो मेडम कांजीवर हम है गोल्ड बोर्डर वाली आपको बहुत पसंद आएगी सिर्फ बॉर्डर ही गोल्ड का नहीं पूरी साड़ी गोल्ड की चाहिए दिखा जल्दी दिखा अभी दिखाता हूं सर यह सबसे महंगी वाली साड़ी लगता है कलेश होने वाला अच्छी है ना किसी तरह इस शादी में यह साड़ी बहुत अच्छी है इसकी कीमत क्या होगी इससे मत पूछे सर्फ यह जानना है कि बॉस को साड़ी पसंद है कि नहीं जारा बताईए पसंद है मेरी वहू के लिए एक लाग के साड़ी पैक करो जल्दी हाँ तुम्हारी शौप की सबसे कॉस्ट्ली साड़ी दिखाओ यह दुकान के सबसे कॉस्ट्ली साड़ी है एक लाक रुपे की है ऊपर से लिमिटेड एडिशन इसका दो लाक रुपे अलो और पैक करो सब पैक करो भाई पैक करो अच्छे की शादिया लिए हम लोग ने आपके यह शौपिंगर के अच्छा लगा चाहता हूँ तुम्हें पते की बात बताता हूं सुनोगे बोलो तुम्हारी शादी के बात तेवारों में भी अपनी घर वाली को माय का मत भेजना वो क्यों तुम यह औरत लोगों का लॉजिक हमारी समझ से बाहर है क्यों सर इतना पैसा खर्च करके साड़ी खरीतियों से पहन कर शादी में आती है कितना कीमती है क्यों ना हो पर्स्ट नाइट में पती तो उसे बिल्कुल सही का गुरू जी यह लिज़े सर इसे ट्राइक कीजिए बहुत बखवास लग रहा है बिल्कुल मैच नहीं कर रहा है यह बहुत अच्छा है इसे ही पैक करवाओंगी मैं आकाश यह कैसी लग रहे हूं इस बीटिफुल बहुत अच्छी लग रहे है लिट में तेक पिक्चर अब रहे है अगे इस सुन नाइस तुम भी आजाओ साथ में किछ वाते हैं ऑप एक्सक्वाइब प्लीज थैंक्स फ्माइल प्लीज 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 वन सेकंड एक यह नेकलेस तुम पर बहुत अच्छा लग रहा है तुम हमेशा उल्टा ही सोचती हो जरा मेरी जगा खड़े होकर सोच कर देखो जान जाओगी अच्छी नहीं थी इसलिए मैंने डिलीट कर दी कम विल्टेक सेल्फी स्माइल आप ज़रा मेरे दामाद को बुला देंगे ब्रेस्लेट का पैटर्न सेलेट करना ओके अभी बुला कर लाता हूं नहीं इससे अच्छी तो वह वाली है करना चाहिए वह करते हो बडमाश कहीं के सर आपके दमाद को मैं लेकर आ गया चूप प्रेस्लेट पसंद करवाना है जल्दी से करवा लिजे इन्हें और भी काम निप्टाना है इसलिए आकाश तुम्हें अकल है कि नहीं तुम इसके साथ मिलकर हमारे साथ खेल खेल रहे ह मेरी बेटी के हस्बंड का नाम है आकाश इससे मेरी लड़की का कोई लेना देना नहीं है नेक्स टाइम अगर तुमने हमारे साथ ऐसी बत्तमीजी की तो मैं उसी वह कॉंट्राक कैंसल कर दूंगी समझ गए दाल मैं नहीं पुरा दाल काना है मैंने तुम्हें कंफ्यूज नहीं किया तुम पहले से ही कंफ्यूज थे बहतर होगा दुबढ़ा रिपीट मत करना सिच्वेशन बहुत ही क्रिटीकल हो गई है मेरी तो हलट टाइट हो गई है तुम भी लपेटे में आ जाओगे हूं समझते क्या है कई तुम बोर तो नहीं हो गया नाट अट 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 सेन क्रियेट हो जाएगा हमें क्या करना छोड़ दो ना अट अकाश हमें क्या करना है मतलब ऐसा मेरे साथ होता तो इसको इतनी मिर्ची क्यों लग रही है अगरो इसके पच्ड़ में मत पड़ो गरव में जाज किया है वादर की देखते हैं कितनी केरव है अधर बाई चॉल जाओ अधर पर नहीं वन नौट टू को फोन करो हुआ है तुझे जो पंच बड़ा है उसका इलाज फिरंगे मेडिसेन से नहीं होगा तेरा इलाज अब जानवरों का डॉक्टर ही कर सकता है समझा क्या समझा किना है नसे जकड़ गई है मोड़ना नहीं बहुत दुखेगा झाल शंकर एक दो रण नहीं लेता सिर्फ बाउंडरी और सिक्सर ही मारता है अब डर मत भागेवान बच्पन से ही कभी इसके नाग तोड़ी कभी उसका हाथ तोड़ा ये कम्रेंट तो आती रही है ना तो आज उसका जल्वा लाइफ देखते हैं एक महिना आराम करना जा चीप और्स्ट कि लड़कियों की इजद करना से एक उन्हें सम्मान दे अब अपनी बीवी को भी छूने से पहले तु दस बार सोचेगा सारे है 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 थैंक्स गुंडों को अच्छा सबस्क्राइब कोई बात नहीं यह तो मेरा फर्स था मैं नैच्रली ऐसा ही हूं इसलिए मैंने किसी से पहले ही कहा था कि मुझे एंटी सिपेटरी बेल दिलवा दो लेकिन आप तक नहीं दिलवाई मुझे चेल से चुटने के काम अब देखें नामत बोलिए प्लीज नहीं नहीं वो जरूर आएगा वो इतना रिक्वेस्ट करें तो तुम्हें जाना चाहिए ना बिटा रामाचारी के साथ तुम भी जाओ बेटा दोनों की शादी एक ही दिन है इसलिए अच्छे दोस्त बन जाओगे ओके आल सी यू दन सुबह से ये लंज किया जा रहा है आखिर मैंसे डिनर पे भी बुला दिया अंड्रेट परसंट ये दोड़ती विकार पंचर होगी सो नाइस ऑसम दोनों की शादी एक साथ हो रही है वो भी एक ही गाओ में वाडर कोइंसिडेंस या पेकार कोइंसिडेंस हाई रे मेरी किस कि मावाली के साथ शादी हो रही है तो पहले किया duekur सम्ट अकाश मैं यह सकता तुम चाहो तो लेलो क्यों अज ड्राइड है क्या नहीं नहीं लेकिन अगर ड्रिंक्स लेना ही है तो हम पहले अपने फ्रेंड्स को फून करके लेते हैं कि कली किसिया तो नहीं हो गया ना वाट नहीं इनकेस अगर एक्सिनेंट हो गया तो उनका फोन आ सकता है कि उन्हें वहाँ से पिकप करो या हेल्प करो तब आपको बुलड डोनेट करने की ज़रोत पड़ सकती है हम अलकॉल लोगे तो हमारा प्लड उनके काम नहीं आएगा ना कश सो नहीं ड्रिंक करेंगे औ और नहीं स्मोक किया है ऐसा जूट बोल देने का प्राब्लम सॉल्ट प्राब्लम वहाँ से शुरू होती है आकाश जूट बोलने से एक छोट असा जूट बड़ा काटा बनकर हमारे कलेज एक को चीर देता है आकाश लड़कियों से जूट बोलना ही बेलकुल गलत है इन के के ओके ड्रिंक्स कैंसल्ड कूल फूट अडर करूं क्या करो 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 कि अगर तो फिर रोजी रोटी का क्या नाटिंग मच शर्मा क्यों रहा वाकाश बताओ ना हमारी शादी के बाद यू एसे सेटल होने वाले हैं एक्साइट राइट येस वेरी मच अकाश तुम अमेरिक सब जगे की लड़की एक जैसी होती है अगर आपको लाइफ में थोड़ा भी खुश रहना है तो मेरे परसनल एक्सपरियेंस की हिसाब से मैं टिप देता हूं उसे फॉलो करो बहुत सुकुन मिलेगा सबसे पहली बात चाहे लाइफ में कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम है इनका बर्थडे मत भूलना दूसरी बात इनके फैमिली का गेट टूगेदर हो या शॉपिंग के लिए बुलाया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ और ये कभी भी मत कहना तीसरी बात तिविया क्या हुआ है वाटर ये हिंच की पानी से तो दूर नहीं होने विले किस का फो मैं तुम्हें हर्ट करने के लिए सारी बाते नहीं बोल रहा हूँ बलकि मैं तुम्हें इस बात का एसास देला रहा हूँ कि मैंने कोई भी गलती नहीं की मैं चाता हूँ कि तुम मुझे समझने की कोशिश करो सच्चा ही क्या है ये बात मैंने तुम्हें कई बार बताने की कोशिश की मार्गरेट लेकिन मैं जब भी तुम्हारे सामने आया तो तुम्हें अपना मूँ ही फेर लिया तो मैं तुम्हें कैसे बताता, Margaret? देखो, मेरी शादी तो नहीं होने वली है, Margaret और नाहीं अभी मुझमें पापा से ना कहने की हिम्मत है मुझे बस थोड़ा सा टाइम दे दो, Margaret मेरे पापा ने जो वदा किया है, उससे उन्हें मुझे बचाना है मैं तुम्हेरे बिना नहीं रह सकता, Margaret ये तुम भी जानती हो भगवान के लिए अपनी जिट छोड़ दो एक छोटी सी भूल को उम्र भर की सजा मत बनाओ प्लीज, Margaret I love you, Margaret Yes, sir. Okay, sir. Divya, are you okay now? Sorry, it was an important call, so It's okay. Sir, बाकी के पैसे? ये क्या कह रहा हो? बिल कब दिया तुमने? पेमेंट होगा है, sir. रामाचारी, इस नोट फैर, मैं दे रहा था ट्रीट नहीं, आकश, वो मेरी बाली को मेरी पैसे खर्च करने का शॉक है Thank you, nice meeting you. Thank you once again. Thank you so much. Same here. Bye. Divya, shall we go? Bye. Bye. क्यासे हो, प्यारे? क्या बात है, रामाचारी? लब हो गया, तबसे दिखाई नहीं दे रहे हो रही? apers? बहुत ही ख़गया है क्या? हेलो, मार्गरिट. ठॉस्ष эфф हर किसी ने नाघराज कहा था तुम्हे? लेकिन नहीं तुमậों सिलके नाघराज हो? सोचा था तुम मेरे साथ ही नाटक करते हो नो तुम मा, बाप, शादी होने वाली लड़की सब के साथ नौटंकी कर रहे हो होल सेल में चीटिंग कानून में कोई ऐसी धारा नहीं जिससे तुम पर केस कर सकूँ बाप के सामने हाँ कर दिया और दिल में मैं रहती हूँ काना दोसर का नाक राज है तुमने गल्ती की इसलिए तुमने मुझसे सोरी कहा कितनी भी नाक रगर लो पर मैं तुम्हें माफ नहीं करूँगी मुझसे प्यार करने की तुम्हारी वाकात नहीं है तुमने पी रखे है यस अगर लड़किया धोका देती है तो तुम लोग लब फेलियर कहकर पी सकते हो हमें बुरा भला कह सकते हो अगर लड़के ने धोका दिया तो लड़किया भी नहीं सकती तुम्हें भला भुरा नहीं गया सकती लड़कों की जाती है अरे क्या हो गया गुरू लड़किया जब ब्राइंडी होगी रम होगा जो पैसा नहीं होगा तो कंट्री भी चलेगा किसी भी बार में यरली खाता खुलवा लोंगी टेली पीकर फुटपाथ पर पड़ी रहोंगी वैसे तो सारे अटो ड्राइवर्स तुम्हारे फ्रेंज हैं ना कहते ना तो सेफली मुझे घर पहु रहने वाले ने ने गुण आइज रहने वाले हैं गुट नाइड रामाचारी ने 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 बुद बाइं कि कुछ रह रहा है कि कुर्ण ने जा रहा है इसे जाकर पंडी ची को दे दो मैं आवी आती है बिल्कल हमारे जमाने में क्या शादिया होती थी है न यहां बैट कर सोच क्या रहा है जाकर रेडी क्यों नहीं होता हाँ हाँ अब बबूल कि है इस चाल अच्छान अच्छा जिन्दा हो या मर गई हो यह देखने क्लिया हाई हो यह शादी मुझे मंजूर नहीं किने के बाबाजू तुम उससे शादी कर रहे हो जरा रुकर रुकर तुम अपने दोस्तों की सामने मेरा मजग उड़ाना चाहते हो उपर वाला कभी तुम्हें इसके लिए माफ नहीं करेगा मैं तुम्हारे साथ घर बसाना नहीं चाहती मैं सिर्फ वर्हान को चाहते हो और बस करो बाबाबा तुम मुझे छोड़के कहां चले गए थे बताओ मैं तुम्हें कहां डूंड़ती और बाबा को सच्चाई भी नहीं बता सकती थी जीना नारक बन गया था मेरा और उपर से इसका जुल्म गीता यहीं मुझे आला हैं मैं जहां था तो वहां खाना मिलना भी मुश्किल था तो फिर मोबाइल के नेटवर्क कहां से मिलता रामाचारी ने मेरे प्रजेक्ट का डिटेल्स पता लगाया और मुझे ट्रेस आउट करके अपने फ्रेंड के थ्रू यहां ले आया थैंक्यू सूमच पापा तुम्हें किसी हाल पे पसंद नहीं करेंगे यह बात पापा के कानों तुक पहुचने से पहले हम यहां से दूर चले जाना चाहिए कहां रही हो तुम्हारे पापा को हाट अटेक आगया तो मेरे पास कोई चाहरा नहीं है फिर तुम्हारे पापा पापा वो सॉरी पापा मैंने आज तक कभी आपकी बात नहीं मानी और नहीं आपको खुश रख सका लेकिन जब आज आप मुझे से खुश है यह जानने के बाद आपके खुशी को चीनना नहीं चाहता था मैं सॉरी पापा पापा यह यह तुलो अंकर मुझे बहुत डर लग रहा है अंकर समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करो अगर पापा को तुम बिलकुल फिकर मत करो बेटा रामाचारी बात करेगा दिव्या अभी भी वक्त है सोच कर देख रामाचारी ही तेरे लिए करेक्ट है प्लीज ऐसा मत कर यार दिव्या रामाचारी ही तेरे लिए सही है यार जिच छोड़ देवर ना पच्चताईगी तु बहुत बदल गई है सोच कर देख बदली मैं नहीं तू है बात को समझ तू कहेगा तो भी हाट एटेक आएगा मैं कहूंगा तो भी हाट एटेक आएगा मुसलिम लड़का है ना समझने आरा क्या करें रामाचारी कोई टॉनिक वनिक है क्या अपा नहीं दो-तिन पैक के बाद कि वो दिमाग अच्छा काम करता है शुब करिये पापा अब तू अंदर जा रहा है देख जरा संबल के हां और बेटा क्या बात है रामाचारी ऐसे क्यों बैठे हो मोर्त का टाइम हो रहा है बेटा अंकल ये हार्ट अटेक के लिए जो टेबलेट लगती है वो आपने खाली ना नहीं वो देखो वहीं रखी है तो वो खाली जिए अरे तुम लोग जरा दो मिंट रुको ना किया बात है उदास्कें हो कुछ कहना चाहते हो नहीं ऐसे कोई खास बात नहीं है अगर मैंने आपसे कुछ पूछा तो आपको कुछ होना नहीं चाहिए कल के मैश में इंडिया हार गई क्या है नहीं नहीं अंकल इंडिया विन ज करा करा सी आजाते हैं अंकल ये मैच जहिर खान ने जिताई है इसका आपको बुरा लगा क्या मुझे क्यों बुरा लगेगा पागल हूं क्या मैं पस इंडिया जीतनी चाहिए चाहे कोई भी जीता है चाहे सचिन हो या फिर गांगुली हो तुझे एक बात बताओं मुहमत अजरू दिन जब इंडिया का कैप्टन थाना तो इंडिया ने बहुत सारे मैच जीते थे जब देश की बात होती है तो हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्यन कुछ भी नहीं होता सिर्फ देश बड़ा होता है पानी पियोगे क्या अंकल पानी लेकिन क्यों सेफटी के लिए अंकल आपने जो कहा करेक्ट है जब देश की बात आती है तो जातपात धरम की कोई एहमियत नहीं होनी चाहिए ठीक उसी तरह जब बच्चों की लाइफ की बात आती है तो जाती धरम की एहमियत नहीं होनी चाहिए ना अंकल आपको किसी भी सूरत में हार्ट अटक नहीं आ आपको पता चली तो आपको कुछ हो जाएगा इसी डर से मैं आपको अंकल जरा अपने आपको संभालिये आपको हार्ट अटेक नहीं आना चाहिए अंकल गीता फर्हान के साथ बहुत खुश रहेगी आप भी चाहते हैं ना कि आपकी बेटी खुश रहे दुनिया वाली क्या कहेंगे या आप मत सोचिए अंकल दो दिन आ हूं करेंगे, तीसरे दिन सब कुछ भूल जायेंगे और अपनी अपनी जिन्देगी में बीजी हो जाएंगे अंकल लेकिन हम तो गीता की खुशिया चाहते हैं न वेरा कहा मानिया मुझ पर विश्वास कीजिए मुझ पर विश्वास कीजिए अंकल क्या हुआ रामचारी? क्या हुआ बताना? पापा? थानक्स पापा... थानक्स पापा... थानक्क यू सो मच... रामच... रामचारी... बेटा है तुमेरा... तुमेरा सिक्थमा... बाइशाब... मैसाब... कि कि ई woven यह जिब आये मैं उसे दून के लाता हूं मुरत का टाइम होग Graduate को आप चली ना मैं उसे तूनके लाता हूं कि अ만ब दू क्क्नितर मैं उसने सबकी जिंदगी तो सुधार दि फर खुद की जिंदगी फिगाड़ ली हम एंध क्या हुआ है अरे बताना क्या हुआ मैं शादी करके यहां से जा रही हूँ, अब तुम खुश रहेगी क्या? सच बता, अभी तेरे दिल में रामाचारी नहीं है, तु जूट बोल रही है, जो कहानी खत्म हो गई है, उसे क्यों दोरा रहे हो? तु अपने आपको क्यों धोका दे रही है, इतनी जिद अच्छी बात नहीं, अच्छा क्या है, बुरा क्या है मैं जानती हूँ, तुमें सिखाने की ज़रत नहीं, अपने दिल में रामाचारी को बसा कर क्यों नाटक कर रही हो, शादी के लिए लाखों रुपए के सारी खरी गीता से शादी नहीं की, उसने गीता और उसके लवर को एक किया है, उसने आज तक सब का भला ही किया है, उसने तुझे धोका नहीं दिया, धोका देने पर तुली है तू, एक बात बता, रामाचारी कैसा इंसान है ये मान नहीं जानती, तू भी नहीं जानती है क्या, उसक चोटी चोटी बातों को जानकर वो आज कितना बड़ा हो गया है और उसके सामने आज मैं कितना छोटा लग रहा हूं और उसके सीने में कितना दर्द भरा है कहां गया होगा वो रामचारी कि देखो तुम यह मत समझनों कि मैं पागल हो गई हूं हमारी शादी के दिन हमारा स्वाकत करने के लिए मोर खड़ा रहेगा और मैं इंदर थनुष्की ऊपर से चलकर आऊंगी मेरे कदमों का हर निशान मेरे प्यार की गवाही देगा और हमारी मुहबत का साक्षी बनेगा आज तक कि हमारी जो भी यादे हैं उन्हें अपने दिल में समा लेना ताकि शादी के बाद जब मैं तुम्हारे दिल में आओ मुझे अखेला पर नमहसूस हो तुम्हारा दिल सिर्फ मेरी लिए धड़के और आखिर में जब मैं नजर उठा कर देखूंगी तो मुझे तुम दिखाई दोगे दिव्या चल क्या सोच रही हो मैं रामाचारी की हूँ हां तुम बहुत बड़ी गलती कर रही हो नहीं मा जो कुछ अब तक किया वो गलत था आज मुझे मत्रोगों दिव्या शुदा आशोग दिव्या आशोग दिव्या आशोग दिव्या का सबस्पर किया लोग दिव्या आशोग्षम सर जी, आपको आपकी मार्गरेट मिल गई थी, उसके बावजुद आप साथ नहीं ची सके, मुझे मेरी मार्गरेट नहीं मिली, तो मैं कैसी चीऊँगा? छाँ एतना norma, जात्री, एक भगरेट है। रामचारी! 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 मार्गरेट! मार्गरेट! हुआ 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 है मैंने का चले जाओ तो चले जाओगे भूल जाओ कहोंगी तो भूल जाओगे तुमने गीता से शादी नहीं की तो आकर मुझे भी क्यों नहीं रोका मैं तुम्हें नहीं पहचानता क्या अगर मैं तुम पर और जोर लगाता तो गुस्से में तुम सचमून से शादी कर लेती वह सब तो ठीक है तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहां पर हूँ दुखी होने पर रामचारी कहां मिलेगा यह इस मार्गरेट को नहीं पता चलेगा अब आगे क्या करना है मार्गरेट डर तो था कि तुम मिस हो जाओगी लेकिन मिसस बन गई अरे यहां पानी कहां मिलेगा यह हिच की पानी से नहीं जाने वाली उससे हाँ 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 अरे खा कि पानी नहीं लेकि नहीं दूचिए के आमाया यहा हिएगी लुदिद ने से अक्लिट करना ऑ़ेगी उसकाम अंदpis